जानवी कुक्रेजा जानवी के पापा को एक कॉल आया और अचानक से उनकी जिन्दगी में सब कुछ बदल गया पाटी में जानवी के साथ कुछ ऐसा हुआ था जो उसके पेरिंट्स सोज भी नहीं सकते 19 साल की जानवी मुंबई के खारे लाके में रहती थी 31 दिसेंबर को उसके पापा का बड़ दे था इसलिए इस मौके पर जानवी ने घर में ही एक छोटी सी पाटी रखी थी जिसमें जानवी के कुछ बचपन के दोस्त और पडोसी शामिल हुए थे इस पाटी में जानवी के सबसे पुराने और करीबी दोस्त श्री और दिया भी थे साथ बज़े तक केक कटिंग हो गई थी और उसके बाद जानवी और उसके दोस्त अपने एक फ्रेंट की न्यूएर पाटी में चले गए उनका यश नाम का दोस्त उसी एरिया की सोसाइटी भगवती हाइट्स में रहता था और उसी के घर पर वो न्यूएर पाटी भी थी पाटी में फुल 15 लोग आने वाले थे और सभी जानवी के बहुत करीबी दोस्त पर पड़ोसी थे यहां तक की दिया तो जानवी की ही बिल्डिंग में रहती थी प्लान के अकॉर्डिंग पाटी 9 बजे स्टार्ट होने वाली थी मगर किसी रीजन से पाटी के स्टार्ट होने का टाइम 11 बजे कर दिया गया था जानवी उसी अकॉर्डिंग अपने दोस्तों के साथ पाटी में पहुँच गई और इंजॉय करने लगी वैसे तो पाटी खतम होने का वक्त कुछ एक बजे के करीब था मगर पाटी फुड़ा जादा लंबी चल गई और इस वज़ा से जानवी अपने घर टाइम से वापस नहीं लोटी जानवी के पापा ने करीब देड़ बजे जानवी को कॉल भी किया मगर उस वक्त उसका फोन बिजी आ रहा था इसके बाद उन्होंने ढाई बजे और फिर तीन बजे भी जानवी को कॉल किया मगर तब जानवी ने फोन ही नहीं उठाया क्योंकि वो अपने बच्पन के दोस्तों के साथ थी जिनने जानवी के पेरेंट्स भी अच्छे से जानते थे इसलिए फोन ना उठाने पर जानवी के पापा ने ज़्यादा टेंशन नहीं ली और उन्होंने सोचा कि हो सकता है कि जानवी लेट होने की वज़ा से वहीं सो गई होगी मगर सुभा के पाँच बजे जानवी के पापा प्रकाश कुक्रेजा के फोन की घंटी बजी फोन पर एक आदमी ने प्रकाश को बताया कि उनकी बेटी जानवी का एक्सिडेंट हो गया था और वो तुरंथ होस्पिटल आ जाएं इस कॉल के ठीक एक मिनिट बाद ही दिया के पिता समीर का कॉल आया उन्होंने भी प्रकाश को यही बताया कि बच्चों का एक्सिडेंट हो गया है और उन्हें तुरंथ खार पुलिस टेशन पहुचना है मगर हैरानी वाली बात ये थी कि समीर ने कहा कि दिया हिंदूजा होस्पिटल में थी और जानवी एक दूसरे होस्पिटल बाबा होस्पिटल में थी अगर बच्चे साथ में ही थे तो आखिर दोनों लड़कियां अलग-अलग होस्पिटल में क्यों थी और समीर प्रकाश को हॉस्पिटल की जगा पुलिस स्टेशन के बुला रहा था यही सब सवाल मन में लिए प्रकाश खार पुलिस स्टेशन पहुचा और वहां उसे जो ख़बर मिली उसे जान कर प्रकाश के पेरो तले जमीन थिसक गई प्रकाश को बताया गया कि उनकी गलौथी बेटी जानवी की डेथ हो गई है जानवी की तरह हमारी जिंदगी में भी हम हमेशा क्राइम से घेरे रहते हैं कहीं गोली चलती है तो कहीं चाकू कहीं मर्डर होता है तो कहीं चोरी कोई क्राइम प्यार के लिए करता है तो कोई बदले के लिए मगर कई crimes ऐसे होते हैं, जो आपको सोचने पर मजबूर कर देंगे, कि क्या आप सच में सेफ हैं, ऐसी ही दिल धहला देने वाली true crime stories, लेकर आया है Amazon Mini TV, अपने नए शो, crimes आजकल season 2 में, जहां आपको दिखाई जाएंगी, होशुड़ा देने वाले real life crime cases के पीछे की पूरी कह तो इस वीडियो के बाद Amazon Mini TV पर जाओ, और देखो crimes आजकल season 2, वो भी बिलकुल free, link pinned comment में, फिलहाल जानवी के केस के पीछे की पूरी कहानी पर आते हैं, वो भगवती heights के ground floor पर dead पाई गई थी, ये ख़बर मिलते ही, जानवी के parents तुरंत hospital भागे, जहां उन्हें जानवी ये लाश मिली। तो जरूर था, पुलिस ने भी इस केस की FIR दर्च करके investigation शुरू कर दी, पुलिस ने party में president सभी से पूछता शुरू कर दी, तब पुलिस को पता चला कि श्री, जानवी और दिया पाटी में सबसे अलग पैठे हुए थे, कुछ देर बाद किसी कारण से जानवी बहां से उ पस रोने लगे, और श्री और दिया से लड़ाई करने लगी, जानवी के दोस्तों के according श्री जानवी का boyfriend था, मगर जानवी की मा इस बात से बिलकुल इंकार करती थी, उन्होंने कहा था कि जानवी अपनी हर बात उनसे share करती है, और जानवी का boyfriend श्री नहीं, बलकि कोई और जिसके बारे में जानवी अपनी मा को बहुत जल्द बताने वाली थी, पार्टी में ही एक दो लोगों ने ये भी कहा कि जानवी किसी के आने का वेट कर रही थी, मगर फिर वो श्री के साथ बिजी हो गई, बहस होने के बाद जानवी साइड में जाकर किसी को फोन करके रोन और वो बार बार यही कह रही थी कि वो दोस्त के तोर पर श्री और दिया दोनों को ही खोना नहीं चाहती थी, इतनी सी बात करके जानवी ने फोन काट दिया और वो पार्टी से कहीं गायब हो गई, करीब 2 बच कर 20 मिनिट पर, कुछ लोग पार्टी से निकल कर वापस अप मार पीट की गई थी उसके सकल, रिब्स और हादों की हड्डियां टूटी हुई थी जिसकी वजह से उसकी मौत हुई थी और इंसेक इंवेस्टिगेशन में पुलिस को बिल्डिंग के हर फ्लोर पर जानवी के और किसी और के अन्नोन फिंगर प्रिंट्स बलड और बिलोंगिंग्स मिले थी पुलिस ने तुरंट सस्पेक्ट मान कर श्री और दिया को अरेस्ट कर लिया जब उनके घर की तलाशी ली गई तो श्री के पास से पार्टी वाले दिन की शर्ट बरामद हुई जिस पर जानवी का खून लगा था इसे एविडेंस मान कर पुलिस ने कोर्ट में श्री और दिया के खिलाफ चार्ट चीट फाइल कर दी पुलिस के अकॉर्डिंग श्री दिया और जानवी में खुब जगड़ा हुआ था और फिफ्ट फ्लोर पर आते आते तो उनमें हाता पाई की नौवत आ गई थी तभी श्री और दिया ने जानवी को मारना शुरू कर दिया था और सेकंड फ्लोर पर लाकर उसे एक ग्राउंड फ्लोर पर धक्का दे दिया था दूसरी तरफ श्री और दिया इन सभी एक्कुजिशिशन्स को आज तक डिनाय करते है उनकी अकॉर्डिंग जानवी का बॉइफ्रेंड कोई और था और वो पाटी में उसी वक्त उसी का वेट कर रही थी मगर जब वो नहीं आया तो जानवी नाराज होकर पाटी छोड़कर चली गई थी लेकिन सबसे हैरानी वाली बात तो ये थी कि जानवी की खून के ट्रेसेज हर फ्लोर पर पाए गए थे यानि उसके साथ हर फ्लोर पर मारपीट हुई थी मगर इस चीज का उस पाटी में मौझूद पंधरा लोगों में से ना कोई आई विटनिस था और ना ही किसी ने कोई आवास सुनी थी यहां तक कि CCTV में भी ऐसा कुछ रिकॉर्ड ही नहीं हुआ था ये केस अभी भी कोट में चल रहा है क्या सच में श्री और दिया ने जानवी को मारा है या फिर ये काम उस मिस्टीरिस बॉइफ्रेंड का है जिसके बारे में किसी को कुछ नहीं पता और क्यूं पार्टी में मौझूद उन 15 लोगों में से कोई भी कुछ नहीं बोल रहा आपको क्या लगता है इस केस की क्या सच्चाई है अगर आपको हमारी क्राइम स्टोरीज पसंद आ रही है तो हमारे शानल दे क्राइम शोब आखूनी मंडे को सबस्क्राइब करना ना भूले वह भी बिल्कुल फ्री शो का लिंक पिन कॉमेंट में